नमस्कार आप सभी का स्वागत है आप देखे रेजिबिट पड़ी 4 और मैं हूँ आपके स्राथ समरिती खाशिक पाकिस्तान MNC की मदद से किसी तीसरे देश भाग सकता है अमरितपाल नेपाल के होटेल, लाउंज और एरपोर्ट में हायलट देखे एखास कबर खालिस्तान समर्थक अमरितपाल जिंको लेकर नेपाल में हायलट जारी हो गया है नेपाल पुलिस अमरितपाल को ढोड़ने में जुट गई है सभी डॉमेस्टिक और इंटरनेशनल एरपोर्ट पर इमिग्रेशन को अलट कर दिया गया है काटमांडो स्थित भारती दूतावास ने नेपाल सरकार को पत्र लिखते वे कहा कि भारत के भगोड़े अमरितपाल के नेपाल में छिपे होने और उसकी हुलिया बदल कर विदेश भागने की आशंका है दूतावास ने नेपाल के सुरक्षा कर्मियों को अमरितपाल की अलग-अलग तज़वीरे भी साज़ा की है मालूम हो कि सूचना थी कि अमरितपाल नेपाल भाग सकता है उसके उत्तरा खंडिया यूपी से नेपाल भागने की आशंका थी इसको लेखर दोनों राज्यों की अंतर राष्ट्री सीमाओ पर सक्त पहरेदारी भी बैठा दी गई थी लेकिन वह सब को चक्मा देते वे नेपाल फरार हो गया दूतावास के पत्र में लिखा कि वो अपने पासपोर्ट या किसी फरजी पासपोर्ट पर सफर कर सकता है अमरितपाल के नेपाल से दुबई, कतर, सिंगापुर, बैंक कॉंग भागने की यूजना होने की जानकारी के बाद सभी जगे जाने वाले विमान के यात्रियों की जान्च सकती से की जा रही है भारती खुफिया विभाक को आशंका है कि अमरितपाल नेपाल में पाकिस्तान एदूतावास के सहयोग से फरजी पासपोर्ट के सारे भागने की कोशिश करेगा भारत सरकार की तरब से अधिकारी जानकारी दिये जाने के बाद से पूरे नेपाल में हाई अलट घोशित कर दिये गया है भारत से सभी सीमा नाका पर जांच की प्रक्रिया को कड़ा कर दिये गया है संदिक्दों पर विशेष नज़ा रखी जा रही है बारत से आने वाले लोगों की आईडी की जांच की जा रही है आशंका के अधार पर नेपाल के भीतर कई जगों पर दविश दी जा रही है काटमांडो स्थित, रिभौन अंतर राष्टी विमांस्तल और भैरहवा में गौतम बुद अंतर राष्टी एरपोर्ट को हाई अलड कर दिया गया है नेपाल के सभी होटल, गेस्ट हाउस और लॉज में अमरितपाल का फोटो सार्क्यूलेट कर दिया गया है आपको बता दें, अमरितपाल और उसके फरार साथी पपलपरीत सिंग की एक सेलफी सामने आई है इसमें पपलपरीत सेलफी लेता नजोना आ रहा है, सेलफी में अमरितपाल के हाथ में ट्रिंक की केन है इस सेलफी कहां की है इसका अब तक पता नहीं चल पाया है लेकिन पंजाब में या काफी वाइरल हो रही है वाइरल फोटो को देखकर ऐसा लग रहा है कि अमृत पाल पर किसी का भी कोई खौफ या तनाव नहीं है अब इसके लिए पाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें GBN24